सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं Cengage Calculus की, जिसके तहत हम चैप्टर 4 Continuity & Differentiability डिस्कस कर रहे थे, ठीक है, जिसके तहत एक्सरसाइज 4.1 डिस्कस कर रहे हैं और इसके तहत हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए इसका नाइन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है। जब तक हम क्वेश्चन देखते हैं तब तक आप दीदारे क्वेश्चन करिए। लिखा एक फंक्शन एफ एक्स है 1 प्लस मॉड साइन एक्स की power a upon sine x से मॉड है, मतलब नेगेटिव वैल्यू नहीं ली जाएगी। When x is greater than minus pi by six and less than zero, यानी माइनस पाई बाई सिक्स से जीरो के बीच में जो अगर एंगल होगा तो फंक्शन की वैल्यू है 1 plus mod sine x upon a upon mod sine x, और at x is equal to zero its value is b, and when x is greater than zero and less than pi by six its value is e to power tan two x upon tan three x is continuous at x is equal to 0, find a and b। जरा समझने की कोशिश करिएगा। हम जानते हैं कि अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस होता है तो limit as well as the value of the function at that point exist. अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस है तो लिमिट भी एग्जिस्ट करती है, और जब हम बात करते हैं लिमिट एग्जिस्ट करने की, <coughs> सॉरी थोड़ा सा जुकाम है, जब हम बात करते हैं लिमिट एग्जिस्ट करने की तो हम कहेंगे लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों इक्वल होंगे और उस पर्टिकुलर पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू भी सेम होगी। अब लिमिट कैसे निकलेगी वो हम बाद में बात करेंगे, पहले तो हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन लगेगा कैसे। तो आप लिखेंगे as f x is continuous, ये लिखते हैं चलेगा, at x is equal to 0, so limit x tending to 0 minus f x is equal to limit x tending to 0 plus fx is equal to f0। ये तीनों वैल्यू सेम होनी चाहिए। ये हम रूल जानते हैं कि अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस होता है तो उसकी लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल होती है, ठीक है। जब देखिए दो चीज़ें हैं, आप जीरो माइनस एच लिख भी सकते हैं और डायरेक्ट भी आप जानते हैं अगर जीरो माइनस लिखा जाएगा तो लेस देन जीरो का फंक्शन लिखा जाता है, डायरेक्ट भी आप कर सकते हैं, ठीक है। आपने इंटर में जीरो माइनस एच करके किया है, लेकिन हम चूंकि जेई की बात कर रहे हैं तो डायरेक्ट आप यहाँ वैल्यू लिख सकते हैं और आप चाहो तो लिख भी सकते हो। तो यानी इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब है limit x tending to zero minus, उसमें एफ एक्स क्या लिखा जाएगा, वो फंक्शन की वैल्यू जो जीरो से छोटी हो, जीरो से छोटी वाली वैल्यू है तो आप लिखेंगे 1 प्लस मॉड साइन एक्स। हम जीरो माइनस एच नहीं कर रहे हैं क्योंकि डायरेक्ट भी आप लिख सकते हैं, आप जानते हैं, ठीक है, की power a upon mod sine x, ठीक, is equal to zero plus में फंक्शन कौन सा लिया जाता है, जो फंक्शन जीरो से बड़ा होता है, ये जीरो से बड़ा है, ठीक है, तो लिखा जाएगा limit X tending to zero plus f x, sorry f x को क्या लिखेंगे, e to power tan two x upon tan three x is equal to, और जीरो पे फंक्शन की वैल्यू बी है, ये हम जानते हैं, ठीक है। तो अब इन फंक्शन का काम तो खत्म हो गया, फंक्शन हमने लिख दिया। अब जरा देखते हैं, इसको हटा देते हैं, कहते हैं जाओ अपने घर, हमको अपना काम करने दो, सावधान। अब जरा लिमिट निकालने का तरीका सीख लिया जाए। अगर मैं x को जीरो यहां रखता हूं तो वन प्लस जीरो यानी वन की पावर ए अपान जीरो यानी इन्फिनिटी। तो आपने one to power infinity limit के कॉन्सेप्ट को पढ़ा होगा। हमारे इसी डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक याद रहेगा तो दूंगा, याद नहीं भी रहता है कभी कभी। <coughs> जो लिमिट की प्लेलिस्ट है उसमें हमने वन टू पावर इन्फिनिटी को बताया है, समझ लेते हैं। अगर वन प्लस एफ एक्स की पावर वन अपान जी एक्स लिखा हुआ है, है ना, और limit x tending to zero f x की वैल्यू भी जीरो है और जी एक्स की वैल्यू भी इस लिमिट पे जीरो है, तो इसका मतलब वन प्लस जीरो बोले तो जीरो की पावर इन्फिनिटी है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका मैंने वहां प्रूफ बताया है, यहाँ प्रूफ नहीं बता रहा हूं। इसका तरीका होता है e to power f x और इन टू ये, तो वन अपान जी एक्स है तो वन अपान जी एक्स, और यहां पर लिमिट हम लगा देते हैं, है ना। तो ये आपका कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है, यहां पर लिमिट लगा दी जाती है, ये हमने पढ़ा है, है ना। तो अब जरा यहां देखिए, यहां का मतलब इसको कैसे लगाया जाएगा। तो इसका मतलब ये होता है कि अगर मैं जीरो माइनस यानी जीरो मैं रखता हूं, और वैसे भी जीरो माइनस एच करोगे तो माइनस एच आएगा और माइनस एच करोगे तो मॉड में प्लस ही रहेगा। तो वन प्लस जीरो यानी वन और ए अपान जीरो यानी इन्फिनिटी है, वन पावर इन्फिनिटी है। तो इसको कैसे लिखा जाएगा, तो हमने कहा इसको लिखा जाएगा e to power limit x tending to zero, minus चाहो तो लिख दो, ये चीज लिखी जाती है यानी मॉड साइन एक्स और इनटू ये जो पावर में लिखा है a upon mod sine x, ठीक है, ये आपने पढ़ा है इसलिए हमने डायरेक्ट कर दिया। इज इक्वल टू, यहां पे आते हैं। अब यहां पर tan two x upon tan three x कैसे करेंगे? अगर थोड़ा बहुत आपको याद हो तो आपने पढ़ा है कि limit theta tending to zero tan theta upon theta की वैल्यू वन होती है और साइन थीटा अपान थीटा की वैल्यू भी वन होती है, है ना। तो यानी अच्छा उल्टा भी हो सकता है, थीटा अपान टेन थीटा अगर लिखेंगे तो इसकी वैल्यू भी वन होती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो जो लिमिट है, लिमिट तो ऑपरेट ई की पावर में होनी है, यानी ये ऐसा लिखा जाएगा ई टू पावर, यहां लिमिट लिख दी जाएगी x tending to zero minus tan two x. अब देखो टू एक्स के नीचे टू एक्स होना चाहिए, तो हमने कहा लो टू एक्स, और थ्री एक्स के ऊपर थ्री एक्स होना चाहिए, तो हमने कहा लो थ्री एक्स, कोई दिक्कत? तो क्या अपने घर की खेती है, जहां चाहो टू एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, जहां डिवाइड कर दो, तो बैलेंस कर दो, इंटू टू एक्स कर दो, अपान थ्री एक्स कर दो, ये ई की पावर में पूरा फंडा लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, और ये इक्वल टू बी है। यहां तक बात समझ में आ गई होगी। लिमिट क्लियर होनी चाहिए आपकी, नहीं क्लियर मतलब नहीं दिमाग से क्लियर है, है ना। यहां पर तो ये कट गया, तो यहां तो लिमिट का कोई मतलब नहीं है, तो ई टू पावर ए आ गया। यहां पर देखिए tan two x upon two x one हो गया, three x upon tan three x one हो गया, और ये एक्स कट गया तो ये टू अपान ई की पावर टू अपान थ्री हो गया, इज इक्वल टू बी हो गया। अब ए और बी की वैल्यू निकालो, बी की वैल्यू तो ऑलरेडी ई की पावर टू बाई थ्री आ गया। अगर हम वैल्यू निकालना चाहें तो यहाँ पर ई टू पावर ए को इक्वल करेंगे e to power two by three, तो ए की वैल्यू तो ऑलरेडी टू बाई थ्री आ गई, और जब इसको इसके इक्वल करोगे तो बी की वैल्यू ई की पावर टू बाई थ्री आ गई। तो बात कैसी कही, बात जैसी भी कही हो, अगर लिमिट आपको नहीं आई तो हमारी बात आपको अच्छी लगेगी भी नहीं। अभी अच्छी लग रही होगी। तो ये आपका है question number ninth of exercise 4.1। Next in the next video. नमस्कार।